गुन मॉर्णिंग फॉर्ट क्लास हमारा बेटा हिंदी रीडर में पार्ट 3 चल रहा है जादूई कवीता हमने एक्सरसाइज की थी और आज हम यहां से करेंगे स्टार्ट पेज नमबर 25 पे है हमारा करो और सीखो फर्स्ट देखो आपको दिया है नीचे दी गई कवीता कक्षा 4 के एक बच्चे द्वारा लिखी गई है कवीता को कंठस्त करो आपको इस कवीता को पढ़ना है और उसके बाद आपको यह 3 कोशन्स दिया है यह एक्टिविटी है यह आपको अपनी नोट बुक में करना है तो फर्स्ट इनोंने कहा है सचमुझ में कितना सुंदर है दूद दुलासा चंदा घूम रहा है नभ में मोहक यहां वहां जब चंदा दूद सरीखे जरने जर जर बरसाता है चंदा छिटक चान्दी जाती जोही जलक दिखाता चंदा होता नहीं कभी भी गुसा लगता हमें क्यों खुद ही खाता चंदा तो यह एक फॉर्थ क्लास के बच्चे ने यह कवीता लिखी हुई है इसके बाद जो यह दिया है सेकिंड कोशन है इस कवीता की तरहें आप भी एक कवीता बनाओ और कक्षा में सुनाओ तो यहां पर मैंने यह पेस्ट की है और आप इस को लिख सकते हो और ऐसी ही पिक्चर आपको यह अपनी ड्रो कर सकते हो या फिरा पेस्ट कर सकते हो देखिए जागो जागो हुआ सावेरा सूरज चमका गया अंधेरा हाथ जोड प्रभू को याद करो इस नए दिन की शुरुआत करो तो यह आपको अपनी नोट बुक में क कोशन के बाद आंसर लिखा है जादू कविता शीर्षक के अधार पर प्रकृति के जादू पर यह कविता लिखी गई है जिसका शीर्षक है काला बादल जो कि मैंने यहाँ पर लिखी है यह प्रकृति की एक अनुपम भेट है यह देखिए मैंने यहाँ पर पेस्ट किया ह आप इस इन लाइन्स को आप पोयम को लिखेंगे और कोई भी बारिश की और कोई भी बादल की ऐसी आप पिक्चर पेस्ट करेंगे तो आप उनसे किस प्रकार की कवीता लिखवाना पसंद करेंगे अनसर है इसका मैं एक छोटा सा बालक या बालिका होने के कारण बालेपन के कारण बच्चों से समंदित कवीताई लिखवाने के साथ-साथ आतम विश्वास से भरी हुई कवीता लिखवाने पसंद करूंगी तो यहाँ पर यह मैंने पिक्चर पेस्ट की है गुडिया रानी क्यों रूठी हो गुडिया रानी खालो लड़ू पीलो पानी अच्छे बच्चे जिद नहीं करते बात मान लो गुडिया रानी तो यह पिक्चर यह भी आपको पयाम अपनी नोट बुक में लिखनी है और ऐसे ही कोई पिक्चर आपको पेस्ट करनी है ओके थैंक यू